ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राहु और केतु को पापी ग्रह माना जाता है। इन दोनों के राशि परिवर्तन का असर हर राशि के जातकों के जीवन में किसी न किसी तरह अवश्य पड़ता है। राहु ग्रह की बात करें तो 30 अक्टूबर को मेष राशि से निकलकर मीन राशि में प्रवेश किया था। राहु के इस राशि परिवर्तन का असर हर राशि के जातकों के जीवन में किसी न किसी तरह का असर अवश्य पड़ेगा। बता दें कि साल 2024 में राहु राशि परिवर्तन नहीं करेंगे, वह 18 मई 2025 को कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। ऐसे में कुछ राशि के जातकों के लिए राहु नए साल में मुसीबतें बढ़ा सकते हैं। जाने साल 2024 में किन राशियों को हो सकता है राहु का प्रकोप और राहु के प्रकोप से बचने के लिए हमें क्या उपाय करना चाहिए, क्या सावधानी रखें और कैसे सतर्क रहें।
हरिओम। सूर्यादि नवग्रह में राहु का एक विशिष्ट स्थान है। नवग्रह मंडल में नैऋत्य दिशा में हम लोग राहु का पूजन करते हैं। सबसे सरल और सबसे सहज जो राहु के लिए उपाय जातकों को करना चाहिए, जिससे राहु प्रसन्न होकर के जातकों की मनोकामना पूरी करते हैं, वह है दूर्वा से स्नान। क्योंकि नवग्रहों में जिस प्रकार से नवग्रह के नौ रत्न हैं, ऐसे ही नवग्रहों की नौ प्रकार की औषधियां हैं। हमारे शास्त्र में स्पष्ट श्लोक के माध्यम से वर्णित है कि अर्कः पलाश्च खदिरो अपामार्गश्च पिप्पला औदुम्बर समी दूर्वा कुशश्च शमितो गतः। तो दूर्वा का जो नाम आया है वह राहु के साथ जुड़ा हुआ है। तो प्रत्येक उस जातक को जो राहु से परेशान है, उस प्राणी को प्रातः स्नान करते समय वह जिस जल से स्नान कर रहा है उस जल में समस्त सरिताओं का आवाहन करे, दूर्वा डाले, दूर्वा से स्नान करे, दूर्वा को अपने मस्तक पर धारण करके और फिर जल डाल करके स्नान करे, तो निश्चित ही रूप से राहु देवता प्रसन्न होकर के उसके जीवन में प्रकाश प्रदान करेंगे और उसका कल्याण करेंगे। ये इसी प्रकार औषधि में हमें कुशा का उपयोग करना चाहिए, है ना, क्योंकि कुशा के तीनों भाग में ब्रह्मा, विष्णु और शिवजी निवास करते हैं। तो कुशा से स्नान करें, कुशा को अपने पास रखें, तब केतु प्रसन्न होकर के जातक का कल्याण करें।